जिला सीतापूर के विकास खंड हर गाउं की ग्राम पंचयत बरियडी में ग्रामीडों ने वर्तमान ग्राम परधान सुनील गुपता पर आरोप लगाते हुए लहरपूर तहसील उपजिला अधिकारी से शिकायत की है कि ग्राम परधान के द्वारा ग्राम पंचयत में विकास कारियों के नाम पर नाली खड़न जा आवास तथा सोचाले आदी के नाम पर फरजी तरीके से लाखो रूपियों का घोटाला किया है जिसके शिकायत ग्रामीड पहले जिला अधिकारी महदे से भी कर चुके हैं परंत ग्रामिनों ने परिशान होकर एक बार फिर उब जिलादिकारी लहरपूर तथा जिलादिकारी सीतापूर से ग्राम पंचायत के अंदर ग्राम परधन के द्वारा कराये गए विकासकार्यों की जाचेतु शिकायत की है। सीतापूर से एन के विश्व कर्मा की रिपोर्ट प्राइमेटी न्यूज कालुरी भी ना बनी है जी के बना रहाए तो उनके फिर बना है अभू पजय मड़या परी तो वहीते परी इसकी शिकायत आपने पहले किसी उच्छ अधिकारी से की हाँ अधिकारी से ने किया करा 5-6 मैना पहले कोई सुनवाई ना हरिगां ना तीतापुर कहों सुनवाई अच्छा कहां से आए आप किस लिए आए आप लोग यहां पर मैं पूर प्रदान था इस कुनात्य से ग्रावामासियों कि समस्या लेकर यहां आया हूँ कि जिनको चाहिए उनके आवाफ नहीं है जिनका आवास होना चाहिए उनका भर रही हैं वह भूत आवस ऐसे है जो दूसरे का आवास है जो दूसरे के नाम पर बनवा दिया गया और सोचाले करीब 50 तुसंद नहीं बने होंगे जो गवर्मेंट ने दिये थे बाकी सोचाले नहीं बने नाली सब तूटी फुटी पड़ी हुए हैं बने पानी भरा हुआ है खरंजा नहीं ले गया है चाचा खरंजे का पैसा निकल गया जमीन पर काम नहीं हुआ है काम और गराम वासी के बरियाडी के बहुत प्रेशान है और पर्थान के वर्तमार में हैं उनके दोरा कोई कार नहीं चलाए जो आपने उच्छ अधिकारियों से पिछली सिकायत की थी उसके बाद कोई कारवाई या जांच के आदेश या कोई जांच आई थी आपके गाउं में जांच एक बार आई थी एक साल पहले करीब लेकिन उसमें कुछ हुआ नहीं जांच कोई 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 रफा दबा करती गई और कोई कारवाई नहीं की गई वर्तमान ग्राम प्रदान का नाम क्या है वर्तमार ग्रदान सुनील कुमार गुपता